Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। देखिए, अगर आप लोग भी NTPC का Form भरने की सोच रहे हैं तो आपके लिए एक इंपॉर्टेंट अपडेट आया है रेलवे की तरफ से, और अमेंडमेंट नोटिस जो है रेलवे ने अभी अभी जारी किया है। ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिस आ चुका है और यहाँ पर रेलवे ने जो है Form भरते टाइम 17 बड़े बदलाव इसमें किए हैं। तो वो बदलाव देखने के बाद ही आपको Form अप्लाई करना है। तो चलिए देखते हैं कि क्या कुछ इस नोटिस में दिया गया है। तो जब ये नोटिस आप लोग डाउनलोड करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कॉरिजेंडम नंबर 1 है, यानी कि पहला बदलाव है यहाँ पर सी एन ऑब्लिक पाँच दो हज़ार चौबीस, यानी कि N T P C non technical popular category में जो बदलाव है वो यहाँ पर बताए गए हैं। शॉर्ट में आपको समझा देता हूँ, इन्होंने यहाँ पर बताया है, ठीक है, कौन से पैराग्राफ में, पेज नंबर पे, कहाँ पे क्या दिया हुआ था पहले और अभी उसको क्या पढ़ना है। देखो ये है कि वहाँ पर क्या दिया गया था और जो चेंज होके हुआ है वो ये वाला है। जैसे यहाँ पर आप देखो, इन्होंने कहा है कि भाई candidate photograph JPEG image size जो है 20 केबी से 50 केबी के बीच में होना था, ये उन्होंने अपने नोटिस में बताया था 15.1 में। तो ये कैंसिल होके अभी जो आपको पढ़ना है या आपको जो मानना है वो ये है कि candidate photograph JPEG image size जो है 30 केबी से 70 केबी के बीच में रहनी चाहिए। यानी कि पहले 20 से 50 था, अभी 70 से, हाँ, सॉरी, 30 से 70 केबी के बीच में फ़ोटो रहना चाहिए जो भी नया अप्लाई करेगा। इस तरह के यहाँ पर कई सारे चेंज हुए हैं। दूसरे चेंज की बात कर लेता हूँ। जो आपका यहाँ पर फोटोग्राफ है उसका साइज़ पहले 10 से 40 केबी के बीच में बोला गया था, लेकिन उसको अभी 30 से 70 केबी किया गया है। तो अगर आप लोग आगे Form भरेंगे तो अपने फोटोग्राफ का जो साइज़ है वो आपको 30 से 70 केबी के बीच में रखना है। तीसरा जो यहाँ पर चेंज है वो S C S T candidate वालों के लिए है। जब एस सी एस टी वाले अप्लाई करते हैं तो उनको अपना जो कास्ट का सर्टिफिकेट है वो अपलोड करना होता है ताकि उनको फ्री ट्रैवल पास मिले। तो उसका जो फॉर्मेट है पहले 50 से 100 के बी बताया गया था, लेकिन उसको जो है उन्होंने कहा कि भाई 500 के बी तक जो है आपको अपलोड करना है। तो ये इसमें चेंज हुआ है। और देखो ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है, कई बार इसी कारण से Form रिजेक्ट हो जाता है। जो साइज़ ये बताते हैं उसी साइज़ में आपको अपने फोटोग्राफ या डॉक्यूमेंट जो है अपलोड करने होते हैं, अदरवाइज प्रॉब्लम आपको हो सकती है। अगला यहाँ पर जो चेंज हुआ है वो स्क्राइब के लिए हुआ है। अगर आप P W B D candidate हैं और स्क्राइब के लिए आपने वहाँ पर क्लिक किया है तो उसका जो फोटो है वो 20 से 50 पहले बोला गया था, वो 30 से 70 के बी के बीच में आपको अपलोड करना है। ठीक है, चार चेंज तो ये रहे। उसके बाद आगे आप देख सकते हैं पाँचवें नंबर पे जो चेंज हुआ है वो है साइज़ ऑफ फोटोग्राफ, यानी कि आपका जो फोटो है वो 20 से 50 पहले बताया था, अभी 30 से 70 इन्होंने कर दिया है। उसके बाद जो आपका हाँ size of file should be between 10 K B to 40 K B, और ये है आपकी सिग्नेचर के लिए। जो सिग्नेचर का साइज़ है वो 10 से 40 था पहले, अभी 30 से 70 आपको अपडेट करना है। आगे बात करें यहाँ पर जो है सातवां चेंज इन्होंने क्या बताया, candidate belonging to S C S T community who have opted to avail free rail travel pass. तो ये वही है आपका कैरेक्टर सर्टिफिकेट का जो साइज़ इन्होंने बताया है, 50 से 100 के बी पहले दिया था, वो 500 के बी तक आपको पी डी एफ फॉर्मेट में अपलोड करना है। पहले इन्होंने जो है यहाँ पे बोला था जेपीजी और जेपीईजी फॉर्मेट में, लेकिन अभी क्या है पीडीएफ फॉर्मेट में ये लोग मांग रहे हैं, तो ये चेंज हुआ है यहाँ पर। उसके बाद यहाँ पर इन्होंने कहा है आठवें नंबर पे आप देख सकते हैं कि जो आपका 15.8 था उसमें लिखा गया था scanning and resizing of the photograph and signature, ये लिखा हुआ था, इसको डिलीट कर दिया गया है वहाँ से। ऐसे ही यहाँ पर इन्होंने लिखा हुआ था जो 17 पैराग्राफ 17.0 था, receipt of offline payment if made through a challan of SBI branch. ठीक है, ये पैराग्राफ जो वहाँ पे लिखा हुआ था इसको वहाँ से हटाया गया है, डिलीट किया गया है। बाकी ये वेबसाइट्स यहाँ पर जो है इसमें कोई स्पेलिंग मिस्टेक हो सकती है, वो इन्होंने यहाँ पे चेंज की है। आगे यहाँ पर जो भी इसमें छोटी छोटी गलतियाँ थी नोटिफिकेशन में, वो इन्होंने चेंज किया है। जैसे यहाँ पर एसएलडी का मतलब इन्होंने लिखा था स्पीच लैंग्वेज डिसेबिलिटी, लेकिन अभी उसको चेंज करके स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी कर दिया गया है। तो ये यहाँ पर चेंज हुआ है। एसएलडी स्पीच लैंग्वेज डिसेबिलिटी, इसको जो है स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी अब पढ़ा जाएगा कहीं पर भी अगर लिखा हुआ है। ऐसे अगर तेरह नंबर के चेंज की बात करूँ तो यहाँ पर कैटेगरी नंबर एक chief commercial cum ticket supervisor, और यहाँ पर इन्होंने जो है ये टोटल यहाँ पे वन दिया था, इसको ज़ीरो कर दिया गया है यहाँ पे। उसके अलावा कैटेगरी नंबर दो स्टेशन मास्टर को लेवल ज़ीरो लिखा था, ये लेवल सिक्स की पोस्ट है। मतलब कि प्रिंटिंग जो मिस्टेक्स थी इनकी वो इन्होंने करेक्ट की है, और जो साइज़ वगैरह की इन्होंने मिस्टेक की थी वो यहाँ पर इस नोटिस में इन्होंने करेक्ट कर दी है। कहीं पे वैकेंसी अगर ज़ीरो दिखाई थी, जैसे यहाँ पर दस दिखाई गई थी, और इसको जो है बढ़ा के ग्यारह किया गया है, ये एक प्रिंटिंग मिस्टेक हो सकती है। और ऐसे ही टोटल अगर आप देखेंगे तो सत्रह चेंज यहाँ पर हुए हैं, वैकेंसीज को लेकर भी हैं। और जैसे यहाँ पर इन्होंने कहा है कि भाई कैटेगरी नंबर तीन goods train manager railway production unit is E C R, category number तीन goods train manager railway P U is E C O R, E C R जहाँ पर लिखा हुआ था वो ई सी ओ आर पढ़ा जाएगा। तो इस तरह के चेंज हुए हैं। बाकी इसमें मेन जो चेंज है वो फोटोग्राफ के, सिग्नेचर के और आपका जो कास्ट सर्टिफिकेट है उसके साइज़ को लेकर है। फॉर्मेट आपको देख लेना है, जहाँ पर पीडीएफ फॉर्मेट मांगा गया है, पीडीएफ फॉर्मेट में ही आपको अपलोड करना है। बाकी सवाल ये भी होगा काफ़ी स्टूडेंट का कि जिन्होंने पहले अप्लाई कर दिया उनको क्या करना है, तो अगर उनको कोई चेंज कराना होगा रेलवे वालों को तो आपको जो है अपडेट दिया जाएगा। अदरवाइज जिसने जो है अपलोड कर दिया है वो उसको अभी ऐसे ही रहने दे, एडिट शायद अभी नहीं होगा, अगर हो सकता है तो आप एडिट करके उसको फॉर्मेट को चेंज कर सकते हैं, अदरवाइज आप रेलवे का अगला अपडेट आने तक कुछ भी उसमें चेंज ना करें।